सरकार की तरफ से एक नया रूल आया है जिसमें सभी लोगों को HSRP प्लेट लगाना मैंडेटरी है। अगर आप लोगों की भी कुछ इस तरीके से प्लेट है तो आप लोगों को अपनी प्लेट जल्दी से जल्दी चेंज करानी पड़ेगी, नहीं तो आप लोगों को फ़ाइन लग सकता है। 1 अप्रैल 2019 से पहले जितने भी गाड़ियां रजिस्टर हुई हैं उन लोगों के लिए ये मैंडेटरी है, और जिनकी जिनकी भी नंबर प्लेट कुछ इस तरीके से है नॉर्मल वाली, तो उन लोगों के लिए भी मैंडेटरी है कि आप लोग अपनी नंबर प्लेट चेंज करवाएं और HSRP प्लेट लगवाएं। HSRP प्लेट कैसी होती है? कुछ इस तरीके से दिखती है जो कि सरकार की तरफ से प्रिंटेड होके आती है। आपकी कोई भी गाड़ी हो, चाहे वो two wheeler, four wheeler, three wheeler, कोई भी गाड़ी हो, तो आप लोगों को अपनी नंबर प्लेट चेंज करवाना ज़रूरी है। इस नंबर प्लेट को चेंज करवाने का जो लास्ट डेट है वो है 17 नवंबर 2023। अब उससे पहले आप लोगों को कहाँ पे जाकर चेंज करवाना है, कैसे चेंज करवाना है, उसकी झंझट छोड़ दो। इसका पूरा प्रोसेस ऑनलाइन है। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अपने HSRP number को जो है ना ऑनलाइन बुक करवा सकते हैं और चेंज करवा सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। HSRP number एक बेसिकली सरकार की तरफ से एक प्रिंटेड होता है प्लेट, जिसमें जो है ना सरकार को आपके आइडेंटिफिकेशन करने के लिए जो है ना आसानी होती है। जो लोग भी जो है ना एक अलग तरीके से स्टाइल में नंबर लिखे होते हैं नंबर प्लेट पे, अब वो सारे नंबर प्लेट्स को उनको हटाना पड़ेगा, एक स्टैंडर्ड नंबर प्लेट लगानी पड़ेगी। अब उस नंबर प्लेट को ऑनलाइन आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है आप लोगों को अभी बताता हूँ। आप अपने घर बैठे भी अप्लाई कर सकते हैं। सीधे सीधे सिंपल आप अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना, वहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है HSRP। HSRP search करने के बाद सबसे पहले आपको दिख रहा होगा बुक माई HSRP, उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करते हो देखो आप लोगों के इतने सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है आपको high security registration plate with colour sticker, उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप लोगों को बुकिंग डिटेल्स वहां पे पूछी जाएगी। बुकिंग डिटेल्स में सबसे पहले आपका स्टेट पूछा जाएगा, स्टेट भर देना। रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जाएगा, गाड़ी का नंबर क्या है वो भर देना। चेसिस नंबर के लास्ट के 5 डिजिट जो है आपके वो भर देना। आपके आरसी के ऊपर ये सब लिखा होता है, चेसिस नंबर, उसके बाद इंजन नंबर के भी लास्ट के 5 डिजिट डाल देना। उसके बाद नीचे जो कैप्चा दिख रहा है उसको हूबहू नीचे लिख देना और लास्ट में क्लिक here का जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद आप लोगों को व्हीकल डिटेल्स पूछ रहा है, जहां पे ऑटोमेटिकली सारे व्हीकल्स के आपकी जो डिटेल्स है आ चुकी है। लास्ट में जो आपको व्हीकल कैटेगरी है वहां पे आपको भरना है। वहां पे आपको जब क्लिक करेंगे आप तो आप लोगों को ऑप्शंस आएंगे, जैसे कि अगर आपकी कार है तो वहाँ पे कार का ऑप्शन आएगा, उसको सेलेक्ट करना है। मान लो अगर आपने टू व्हीलर का डाला है तो आप लोगों को स्कूटर या मोटरसाइकिल पूछेगा, तो अगर आपकी स्कूटी है तो स्कूटर चूज़ करो, अगर आपकी बाइक है तो आप मोटरसाइकिल चूज़ करो। उसके बाद आप लोग और नीचे देखेंगे तो आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है, ओनर का नेम, गाड़ी के ओनर का नेम क्या है वो डाल दो।
और ईमेल आईडी डाल दो और मोबाइल नंबर डाल दो और नीचे बिलिंग एड्रेस डाल दो। एड्रेस आपके घर का जो भी है वही एड्रेस डालना। उसके बाद आप लोगों को नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे आप लोग क्लिक कर लो। उसके बाद आप लोगों को एक ओटीपी आएगा जो कि आप लोगों के जो नंबर दिया है उस पर चला जाएगा। ओटीपी को इंटर करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। फिर उसके बाद आप लोगों को और दो ऑप्शंस दिख रहे होंगे जिसमें आप लोगों को लिखा है कि आपकी नंबर प्लेट आपको घर पे भेजना है या फिर जो है ना डीलर का अपॉइंटमेंट आपको लेना है। तो अगर आप होम डिलीवरी चूज़ करते हैं तो आप लोगों के नंबर प्लेट जो है ना आपके घर पे ही आएगी। तो सबसे पहले मैं होम डिलीवरी चूज़ करके बताता हूँ, उसके बाद आपको मैं डीलर का भी चूज़ करके बताता हूँ। सबसे पहले होम डिलीवरी पे जब आप क्लिक करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे पिन कोड डालने के लिए बोलेगा। आपके एरिया का पिन कोड क्या है वो डाल के आप लोग चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करना है। अगर आपके एरिया में होम डिलीवरी अवेलेबल है तो आप लोगों को आपके एरिया पे डिलीवर कर देगा। अगर नहीं है तो कुछ इस तरीके से मैसेज आएगा कि currently service is not available in this area बोलकर। तो आप लोगों को उसके नीचे देखेंगे तो आप लोगों को डीलर अपॉइंटमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे डीलर अपॉइंटमेंट में क्लिक करते हो आप लोगों को यहाँ पर आप लोगों का स्टेट सेलेक्ट करने का बोल रहा है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बोल रहा है और पिन कोड डालने के लिए बोल रहा है। तीनों डालकर जो है ना आप गो पर क्लिक कर देना। गो पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके एरिया में, आसपास के एरिया में कौन सा डीलर है जो ऐसे नंबर प्लेट आपको प्रोवाइड करके देगा उसकी आपको डिटेल आ जाएगी, उसका नाम, उसका एड्रेस, सारी डिटेल आ जाएगी और अमाउंट भी बताएगा। जैसे कि टू व्हीलर के लिए फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़ बता रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों को उसके जो भी डीलर आप लोगों को दिख रहा है कि आपके नज़दीकी में है उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करके नीचे कंफर्म डीलर पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को डेट और टाइम सेलेक्ट करना होता है। तो अभी देखिए ऊपर जो भी रेड में दिखा रहे हैं डेट्स, वो डेट आपके हॉलीडेज हैं। जो आपको एकदम फीके फीके दिखाई दे रहे हैं वो जो है ना स्लॉट जो है ना अवेलेबल नहीं है। जो डार्क स्लॉट दिखा रहे हैं वो अवेलेबल हैं। तो कोई भी डेट ऐसी जो आप लोग जो है ना जा सकते हैं वो डेट पे क्लिक कर लेना। जैसे ही क्लिक करोगे नीचे आपको टाइम आ जाएगा। मान लो अगर टाइम नहीं आ रहा है तो आपको दूसरी डेट सेलेक्ट करना है कि वो डेट पे जो है ना अगर टाइम अवेलेबल नहीं है तो टाइम नहीं आएगा, तो दूसरी डेट सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको नीचे टाइम आ जाएगा, तो आप कौन से टाइम पे जाना चाहते हैं वो टाइम भी आप लोगों को नीचे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करके लास्ट में आप लोगों को दिख रहा है कंफर्म वन प्रोसीड, उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके से सारी डिटेल आप लोगों को दिखाई देगी। आपका जो भी आपने भरा था वो सारा यहाँ पे आ रहा है। ऊपर आप लोगों को कंफर्म एंड प्रोसीड पे और एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप लोगों को वेरीफाई डिटेल्स एंड पे का ऑप्शन आ रहा है। वहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे ईमेल के नीचे आपको एक टिक करने का बॉक्स है, सेम एज प्रीवियस मोबाइल बोलकर, तो आप लोगों को वहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा नीचे चले जाओ तो आप लोगों को अमाउंट दिखेगा फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़। उसके बाद आप लोगों को नीचे I agree with the terms and conditions है वो भी चेक मार्क कर देना है।
लास्ट में पे ऑनलाइन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप कार्ड के ज़रिए, यूपीआई के ज़रिए, नेट बैंकिंग के ज़रिए, वॉलेट के ज़रिए, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, सारी चीज़ें से आप लोग यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही आप पेमेंट कर देते हैं तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से एक आपका एक एप्लीकेशन बोल सकते हैं या फिर एक प्रिंटेड डॉक्यूमेंट बोल सकते हैं, ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको एक बार संभाल के रख लेना। तो ये आपका एक प्रूफ है कि आपने अप्लाई कर रखा है। तो जिस भी डेट आपने चूज़ करी थी, जो टाइम चूज़ किया था, वो टाइम पे आपको आपके डीलर के पास चले जाना है। वहाँ पे उसको आपकी जो रिसिप्ट आई है, डाउनलोड हुई है, वो दिखाना है उसको और अपनी प्लेट नंबर प्लेट चेंज करवाना है। तो I hope आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आपको आंसर दे दूंगा। याद रखिएगा ये नंबर प्लेट चेंज करने की लास्ट डेट नवंबर 2023 ही है, तो जल्दी से जल्दी चेंज करवा लो, नहीं तो आप लोगों को फाइन भी पड़ सकता है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.